तो आज की वीडियो में हम चुरू करने वाले आपना नयो कोशन ट्रीज मोडियूल से ही है यह कोशन ठीक है तो कोशन का नाम जो है वह है लोवेस्ट कॉमन एंसेस्टर आफ पाइंदे रही तो देख लेते हैं एलसी होते हैं ठीक है एलसी हमने लेवल 1 के कोशन में डिसकस कर जादा तो एक बार इसमें फिर से कर लेते हैं तो देखें एलसी मेरा जैसे अगर मैं नाम बोलू तो लोवेस्ट कॉमन एंसेस्टर होता है ठीक है लोवेस्ट कॉमन एंसेस्टर मतलब सबसे नीचे वाला जो कॉमन है और अच्छा ठीक है यह जादा आगे निकल गए शुर लोवेस्ट कॉमन एंसेस्टर सब्सक्राइब पीफॉर एंसेस्टर मतलब इसके पूरवज ना तो पूरवज मतलब जो इसके पहले आ रहे हैं और यह भी खुब का भी एंसेस्टर होगा तो सैवन एक काम करते हैं आप अब लिखते हैं और यह चारह ठीक है अब इसमें सबसे लोट कॉमन एंसेस्टर कॉमन एंसेस्टर यह तो हाइस्ट पॉर एंसेस्टर हो गया रहा है यह सबसे उपर आ रहा है तो इसके बाद यह भी कॉमन है तो मतलब्लाब की यह क्या हुआ यह स्वाइब के इसके नीचे आ रहा है यह ये इसके भी नीचे आ रहा है ये भी common है तो ये और हो गया more probable ठीक है ये इससे भी ज़्यादा प्रोबबल एलसी है अब उसके बाद क्या हुआ यहां से एक नोड थी इस नोड के बाद यह दोनों वैल्डियू जो है अलग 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 यहां तक सेम आ रहे थी यहां तक सेम तो six कहेगा कि मैं ही इन दोनों का फॉर और सेवन गा एलसी हूं ठीक है तो आशा करता हूं यह बात आपको समझ में आई हो तो एक और चीज आपको बताता हूं इसमें ना एक और चीज जो हमको दिया है वो यह है कि कोई भी नोड अपना खुद का भी डिसेंडेंट होगा अगर तो अगर हम दो हम जो है इन दोनों का निकाले तो क्या होगा इसके आते हैं तो यह दोनों क्या है यह दोनों क्या है उसके अब यह निकालना है तिर से नीचे आ रहा हूं तो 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 त्रे से ज़्यादा प्रोबैबल हूं तो यह कहेंगे यही लास्ट पॉइंट है यहां पर दोनों मीट कर रहे हैं तो सेवन और सिक्सी होगा ठीक है तो आशा करता हूं यह बात आप अप को समझ में आई हो और हाँ एक और चीज अचा अभी तक हम जो यह वाला कोशन कर रहेते हैं वह कर दें हम कि अनुड़ियू पाथ क्या करतें हम एक बार फिर से आपको याद दिला देता हूं सब्सें को निकालना है ऐसे निकालते हैं वन का और फॉर का तो निकालते थे तो क्या करते थे इसका नोट तो रूट पान निकालते थे तो निकालते हैं तो यह भी आसानी होगा पर कोई बात नहीं एक्जांपल है नहीं हो आमार बस इसका निकालेंगे 13 14 10 और 8 चेक करेंगे कौन सा लास्ट पॉइंट जहां पर करें दें क्योंकि देखें जहां पर कॉमन मिले वह ऐसा च्रूंफ यहां पर और भी घूते ऐसा कुछ होता तो कि दिख सकते हैं अचा बिद्ध तो छूड़ा सा नीचे करता हूं अब दिखिए यहां पर तोटो सा ट्री को बढ़ाने कोशिश करूँगा इसकी जगह मैं बनाने की इसमें 6 है अच्छा मैं एक और चीज बताना गूल आपको की ट्री में सारी इनीक वैल्यूज है यह देखिए इसका रहा है कि अच्छा इसका न लोगा और एक चीज करते हैं हाँ पर त्वैल लिखते हैं कर लेते हैं और इसका यहां पर यहां पर 13 नहीं 14 कर लेते हैं 14 भी है तो 16 करते हैं ठीक है तो देखिए 12 19 8 10 14 और 13 ठीक है तो यानि कि अब भी फिर से LCA define करेंगे हम इसका हम फिर से यहां पर इसका LCA लिखने कुशिश करेंगे तो यह 10 तर आवा इतना हम देखिए 7 6 3 7 6 3 8 अब 19 और 12 भी आएगा जी 19 और 12 भी आएगा ठीक है अब 10 तक आ गए अब 8 भी आएगा साथ में और साथ में आएगा और इसको थोड़ असा करते है साइड कि यह तो आपने देख लिए राइट अच्छा एट ने लिखा यहां पर कि त्री के बाद का है का है कौन साथ 7 7 6 3 8 आना था ना तो थरी के बाद 8 भी आना है यहां पर फिर 19 फिर 12 ठीक है और इसमें 13 14 10 फिर 8 फिर 19 और फिर 12 तो इसको एक बार देख लेते हैं कैसे देखींगे यह देखेंगे यह हमारे दोनों क्या है नोट टू रूट पाथ है ठीक है नोट टू रूट पाथ है पीछे शुरू करते हुए चेक करेंगे कि हमारा जो है यहाँ पर दोनों के लिए ने यहाँत नहीं हो सकता है rectangLD क्योंकि मैं तो लिए हो सकता हुं ॥ तो हमने का अच्छा तो अब यह से नीचे आ रहा है और अब उसके बाद हमने का ठीक है अब हम एट और रेट पर जब आए तो हमने कहा कि मेरा यहां पर अब यह भी टैनों यहां पर यहां पर इमन न रखाए तो इस पर जो भी तो इसके कोँगा कि यह फूसकता है कि मेरा अब यह कर द ओजने यह जरुए में अपसमें एक को नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ है कि अब जो है मुझे जो है अपने दोनों अगर एक चाइड़ यहां पे जा रहा है तो यह पहले चले गए तो मतलब लास्ट पॉइंट था तो यही चीज आपको समझने थी किस में node-to-root path वाले function में जो की node-to-root path का यूज करके हम समझने थी पर इसमें हम नहीं करने वाले जैसे कि मैं आपको बताया इस question में हम इसको करने वाले हैं विद आउट एक्स्रासपेस से बिल्टाउट इनी एक्स्टर स्पेस अपर है कर सुछ स्पेस यह यह लिए गया अग। पर उसके अलावा कोई भी हम लिंक लेंगे या फिर वेक्टर या फिर कोई भी एरे हम नहीं लेने वाले हैं हम इसको बस रिकर्जन से करेंगे ठीक है अच्छे लिए देख लेते हैं एक बार कि कैसे हम करने वाले अपरोच क्या रहने वादी है ठीक है और हम ठोको क्याकर पिशह करते हैं अपरोच जाननी की तरफ की कैसे चलीगे खी करेंगे की कि ये चुपा और एक बनाएंगे स्टैक से सुमझा होगा ठीक है तो देखिये इस इसमेनाट अब मैं क्या करने वाला हूँ अब इसमें मैं लेने वाल ओं टीण ऐसे में एको मैं कऊँगा सरफ प्रेजाट एको मैं FCट मैं काऊँगा לב कर राइट प्रेजांट ठीक है तो इसका मतलब क्या है ? मैं इसमें Regurgeon से Traverse करूँगा और मैं चेक करूँगा यह खुदी उसके equal है खुदी root value जो है मेरी p या q में से किसी के equal है अगर किसी के equal है तो यह कहेगा कि मेरा self present true है यह कहेगा है ? मेरा self present true है जब यह self present अबना true कहा देगा तो फिर उसके बाद मैं देखूंगा कि वहाई इसके left मैं कुछ है क्या मतलब मैं पी या क्यूं मैं से कुछ left मैं कुछ value आ रही है एक्जाम्पल लेके देखते हैं एक्जाम्पल लेके जादă clear होता है सब्सक्राइब कर रहा हूं एट नहीं कहा है और लेफ्ट के लिए तुम लेफ्ट की तरफ चले जाओ पहले लेफ्ट अभी कुछ नहीं होगा राइड अभी कुछ नहीं होगा लेफ्ट से मैं कब मार्क कर सकता हूं तो इसने का लेफ्ट की तरफ चलो लेफ्ट की तरफ गए वन ने कहा मेरा फॉल्स है और इसकी तरफ चले जाओ तो जब इसके हम लेफ्ट पे गए और इसके राइड पर गए तो इसके राइड भी कुछ नहीं मिल्ला इसके राइड भी पॉल्स है वापिस आए 3 यह खता हुग जो इसके तो यह स्टैक से गाइब जागा अच्छा चलिए स्टैक में दिखा देता हूं आपको जब ड्राइरन करी रहे हैं तो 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 पिर त तो फिर थोड़ असमय लोगा ताकि साफ्साफ काम करने के लिए साफ्साफ सी स्टैक मना पाऊ हुआ है तोड़ी हैं राइडिंग बेकार हो सकती है उसका बूरा बत मानना हुआ है करना का यहां पर क्या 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 का थे मैंने अध्यास रफ यह तीन चीज होगी तो शुरू करते हैं तरह से पहले आठ आया कि तरफ जाना अच्छा किस-किस-का निकाल नहीं तो बताया नहीं किस-किस-का निकाल लेते हैं किस-किस-का हम कहेंगे कि हम निकालेंगे 4 का और हम निकालेंगे 7 का ले देते हैं पहले छोट एक्जामपल 4 और 7 ठीक है 4 & 7 इसका हमको निकालना है LCA वही है 4 & 7 ठीक है थोड़ा सा बढ़ा करेंगे इसे बाद में अभी थोटी दिर मीं जब चलते रहेंगे तो देखें अब और उससे पहले कहा झाना सेयं कि फाल्स के तरफ कि निगा कर दोनों पार छोड़े घुंकिَ हुछ कि पहले अब फिर रोन के पास आया थो फट घर कहा चेक कर लेना ठीक है लेट की तरफ मैंने ळने डिट कि तरफ चेक करा कुछ नहीं आया वहांसे नन पर यहां से यहां से ऐ तो कि पूरा भी हो चुक है न इसकी बूरी कि अब ये आजाएगा इससे बाहर गाएँ से रिटर्न करतेगा इसके लेफ्ट में तो कुछ भी नहीं मिला है लेप्ट में कुछ भी नहीं मिला है लेफ्ट उन्हें बना दिया पागल और कहा कि कुछ है नहीं आप प्रसक Acts सब्सक्राइब गततन renew अब झ değil घसके नहीं है नहीं दिए फॉर्ष सब्सक्राइब अब 6 के पास और यह अब दोनों चीजे लिएगी ठाली अब ही ठीक है तो four के पास आया तो फिर तो फैर पिर तो फिर अ कुछ तरह कर में to यहां पर आएगा तो लेके क्या आएगा इसे उड़ा और सोचते हैं क्या लेकर आएगा इसको क्या बताएगा यह क्या हुआ यह कहेगा कि भाई अच्छा सिक्सके लेफट पर गिरेगा तो यह पास एक तो में इसे तूंगा क्योंकि मैं कुछ तो मिला है तो अम मैं गिरा सिक्स पे अम मैं इसके राइट यह लगी लगाना पर उसने कहा देने के बाद उसने कहा कि इन दों को तुम देख लेना तो अब यहां पर लेट लगेगी फॉल्स यहां पर लगेगी फॉल्स तो लेट से कि देखे क्यों कि आप तो बताओं कि इसको क्या रेटाम करूं एक तो मिला है न कुछ तो अपने ऊपर वाले को कहेगा कि यार एक तो मिला है कुछ कुछ तो मिला है कि इसका left भी true है इसका क्या हिसा मतलब यह हमोडे मैं लेफट से घूंट के वागे हूँ और अंसर तुमku मैं ने रिटार्ण कराय है फिर यहां से सब्सथ टूरु आ नहीं कि कहा रहा है बती हैं कि वह तुम्हेरा इस साइड हो सकता है है कहीं भी maior हो सकता है मलंगो पर एक जो तुम ढोंगर को बचा नोट ये कहेगा मैं हीतक हुभ जहां मिद्र इदर अदर जारे तो यह पॉइंट कहेंगा भाई मैं ही यह हूँ इनका मैं ही यह हूँ तो 6 क्या है LCA 6 LCA LCA 6 इनका LCA ठीक है तो code देख लेते हैं फिर इसका C++ में code करना था code कैसे करेंगे देखते हैं देखें सबसे पहले हमको क्या चीजिए था ट्री नोड ट्री नोड ट्री नोड स्टार इसे में वहांगा LCA ठीक है LCA और इसको मैं नल पॉइंटर के को लखूंगा ठीक है ग्लोबल वैरियेवल मैंने ले लिया एक अब इसके बाद एक boolean टैप का मैं function मना रहा था रही बूल इसका नाम देदेटे लुकर यह ए ल्कर पर और क्या क्या का पास करूंगा मैं इससे पास करूंगा है प्री नोड अरौड स्टार रूट रे हम एक då प्रेट पास करूंगा थिक है तो अच्छा पी और क्यों निक होंगे ठीक है यह मैंने बता दिया पहले प्योंगे आपको दिखा दिया और अच्छा एक और चीज इफ रूट इस इकोस टो नल पॉइंटर तो तब हम क्या रिटाउन करेंगे देखें देखें पहुंच गया ह आप एक तीन चीज बनाती है कि क्या कैंती चीज हैं कि मांतओंगा एक बीटाइब्स एक passa कोट आप कोसत eight बनाऊंगा ए zawsze डनेंगे चल रहा हूं और मैं थूद करूंगा अब मैं दोनना शुरू करूंगा if my root valve is equal to equal to p या फिर root valve is equal to equal to q अगर इन दोने कंडिशन में सा कोई भी कंडिशन होती है true तो मैं कवाँगा self-present है true self-present तो भाई true आया है ठीक है मतलब इसके बाद तो है self-present इसका true है ठीक है जब इसका self-present true है तो उसके बाद क्या करेंगे हम लगाएंगे left present के लिए call left present is equals to lca helper ठीक है और इसमें हमको पास करना है root का left value और पास करना है हमको p और पास करना है q same to same काम करेंगे किसके लिए right के लिए ठीक है बसपर के बनाएं कि इस बार हम root के right में जाके चेक करेंगे p q को same तरीके से भेज़ाएं और हमको return क्या करना था हमको return करना था कोई भी एक true आ जाए left pair right pair या फिर या फिर या फिर तो प्रेज़ेंट ठीक है अगर प्रेज़ेंट राइट प्रेज़ेंट या अब इसके बाद जब दोनों मैंने चेक कर लिए तो उसके बाद एक और चीज़ चेक करना था ना पोस्ट आड़ा में क्या नम कर रहा था मैं मैं चेक कर रहा था अगर मेरा कोई भी दो यानिकि left प्रेज़ेंट एंड एंड राइट प्रेज़ेंट या फिर या फिर लफ्र प्रेज़ेंट एंड एंड सेल्फ प्रेज़ेंट या फिर लेफ्र प्रेज़ेंट एंड एंड राइट प्रेज़ेंट एंड एंड सेल्फ प्रेज़ेंट तो शुरुवात में हो गया था तो present self present or right present self present right present, right present self present ठीक है इन तीनों में सा अगर कोई भी condition होती है true, ठीक है मतलब कि कोई भी 2 यानि कि self बाला कहा रहा है कि ऴेरे पास है और सेल्फ सेल्फ के बाद हो कहा है तो यानि कि वह सेल्फ में जो है वह उसका हो जाएगा क्या एल्सी एंट सेम थिंग फर लेफ्ट एंड आरपी ओके तो अब हमको क्या गरना इसमें इसमें हमको एलसे सट रहें तो एलसे इकोल स्टू एलसे किसके बराबर हो जागा यहां पर रूट के एक और चीज़ अब क् यहां मैं क्या लिखूंगा इफ इफ माए लसी इस नॉट एकोल सुनल ठीक है अगर लसी नॉट न ला रहा है तो यानि की मिरको एलसे मिल चुका है पहली तो मैं ट्रो डिटां करूंगा यहां से से में कंडिशन में लगा दूंगा लेफ्ट राइट पेर के बाद की देख है मतलब कि यहां पर पहुंचेंगे हम तो यहां पर क्या करना है एक बार को कॉल लगा देनी है ताकि वह जो है सेट करके लिए हमारा कि क्या पी क्यों अब जब यह सेट हो जाया तो हम सिंपल यही रेटान करेंगे ठीक है और एक बार चेक कर लेते हैं कुछ कुछ compilation तो नहीं आ जाएगी कि आपाइडेशन आने के लिए क्या हो सकता इसमें पॉइंट डॉट लगा रखा होता है जहीं पर ठीक है मुझे लगता है नहीं आएगी एक बार देते हैं से रॉन कोई एक्सेप्ट हो रहा है सम्मिट करते हैं सभी टेस्केस इसके लिए बहुत ही संदर चल भी रहा है तो देखें तो यह हो गया हमारा तरीका क्या विदाउट एक्स्ट्रा करना हो और आपको कहीं पे आपकी जो डूट यू अगर वह पर मिली है तो आप महां से या फिर उस नोट की वैल्यू रिटर्ण करूं और अगर नहीं मल रहे है तो आप नल रिटर्ण करूं जब आप देखोगे एट सम पॉइंट सबोस्स किसी नोड पर चेक कर रहे हो कि म तो इसके लिए हम वीडियो बनाने कोशिक करेंगे और इस वीडियो के लिए पिछलीएंगे तो अब मिलेंगे नेस्थ वीडियो में तब तक के लिए गुडबाइ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ वीडियो को भी शेयर करें चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में गुडबाई टेक क्या